YouTube के ही कुछ अपने एल्गोरिदम हैं और डे बाय डे वो चेंज होते रहते हैं। YouTube पर कुछ ना कुछ नई अपडेट्स आती है हर क्रिएटर्स के लिए। आज की जनरेशन की अगर हम बात करें तो सेवेंटी परसेंट क्रिएटर्स आज के टाइम पर YouTube पर हैं, यानी कि सभी यूट्यूबर्स हैं। YouTube पर कोई भी वीडियो अपलोड करते हो तो आप अपने YouTube से करते हो। ज़्यादातर क्रिएटर्स आज के वक्त में क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते हैं और वहां से YouTube पर कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं। अब YouTube का ही सेकंड एप्लीकेशन है Y T studio. अब आप अपने Y T studio से ही अपनी वीडियोस को अपलोड कर सकते हो, क्योंकि Y T studio पर भी ये अपडेट आ चुका है। अब Y T studio खुद कह रहा है कि भाई आप अपलोड करो हमारे पास से वीडियो। कैसे आप Y T studio से अपनी YouTube videos को या शॉर्ट्स को अपलोड कर पाएंगे, कैसे कैसे आप इसको वर्क कर रहे हैं, इसको आज हम इस वीडियो में समझाना चाहते हैं। टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। जो लोग हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें दोस्तों। और किसी भी पर्सनल इंफॉर्मेशन के लिए यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर आ जाओ, रेगुलर अपडेट आपको यहीं पर मिलती है। रोज सुबह दस बजे हम लाइव भी आते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन से उठाकर इंस्टाग्राम पर जुड़ जाना। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं इस खास अपडेट के बारे में जो Y T studio से है, और इस Y T studio पर मैं आपको विद प्रूफ करके यहाँ पर दिखाने वाला हूं। आप लोगों से सिर्फ इतना बोलना चाहूंगा कि प्ले स्टोर पर जाकर सबसे पहले अपने Y T studio को अपलोड करने से पहले अपडेट कर देना। जब आप अपडेट करोगे तो आपके सामने अपडेट आ जाएगा। मैं आपके सामने यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन कर लेता हूं ताकि आपको डिटेलिंग में समझा पाऊं। हमारे पास हमारा Y T studio ये है, मैं इसको ओपन कर लेता हूं। ओपन करने के बाद हमारे पास सबसे ऊपर ही देखने को मिल जाता है एक प्लस वाला आइकन, एंड ये प्लस वाला आइकन आपके सामने है। मैं जैसे ही यहाँ पर टैप करूंगा यहाँ पर हमारे पास वीडियो आ चुकी है। अब एक वीडियो इसमें से एक मिनट बावन सेकंड की है जो लॉन्ग वीडियो है, और एक एक मिनट से भी कम वीडियो है, कम की है। तो अगर मैं इक्यावन सेकंड वाली वीडियो को यहाँ पर टैप करता हूँ तो ये सिंपल से हमारे शॉर्ट्स में आ जाएगी। और यहाँ पर आप देखिए नीचे लिखा है अपलोड शॉर्ट्स। आपके सामने खुद ही ये भी मेजरमेंट कर लेगा कि एक मिनट से कम की वीडियो है तो ये शॉर्ट में अपलोड होगी, एक मिनट से ज़्यादा की है तो ये लॉन्ग में हो जाएगी। तो हमें यहाँ पर लॉन्ग वीडियो करनी है। शॉर्ट में भी अगर आप करना चाहो सिंपल सी चीज़ है, आप वैसे भी कर सकते हो। जो लॉन्ग में है वो शॉर्ट में है, बस एक चीज़ थोड़ी सी एड ऑन है इसमें, मोनिटाइजेशन वाला पार्ट और हल्का फुल्का इधर उधर। अब देखिए क्या है इसमें, क्रिएट अ टाइटल। आप कोई भी टाइटल लिखें, जैसे how to upload video on Y T shorts, या आप Y T short या फिर आप Y T studio कर सकते हैं। मैं इसको Y T studio कर देता हूँ, ऑन की जगह कर देता हूँ with with Y T studio. आप ऐसा कर सकते हैं। इसके लिए आपको थंबनेल भी लगाने का यही एक ऑप्शन मिल जाता है। मैं थंबनेल भी यहाँ पर कोई भी एक छोटा सा सिलेक्ट कर लेता हूँ, अगर आप समझने के लिए और एक नॉलेज के लिए। ये चलिए थंबनेल भी मेरा हो गया। थंबनेल के बाद मैं इसकी विजिबिलिटी जो है वो यहाँ पर अनलिस्ट रखता हूँ, तो ये अनलिस्ट है। मोनिटाइजेशन का पार्ट, अगर आपका चैनल मोनिटाइज है तो यहाँ पर वो भी आ जाएगा। मैं यहाँ पर इसको मोनिटाइज ऑन कर देता हूँ और सारे यहाँ पर डिटेलिंग जो एडिंग चलने वाली होती है वो यहाँ आ जाती है। स्किपेबल एड, नॉन स्किपेबल, जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ आ गई।
अगर आप इस वीडियो को अलाउ करना चाहते हैं कि शॉर्ट्स में भी लोग इसको बनाएं तो आप यहाँ अलाउ कर सकते हैं। कमेंट वाले ऑप्शन पर जाके आप इसको ऑन कर दें और इसको यहाँ पर नन कर दें। बेसिक से जाके आपके सारे कमेंट्स अलाउ हो जाएंगे, लोग आपको हर तरह का कमेंट्स कर सकता है, आप अपने बाद उसको देख सकते हो। अब यहाँ पर आ जाता है अपलोड अ वीडियो। मैं जैसे यहाँ पर इसको अपलोड कर रहा हूँ ये हमारी अपलोड में आ जाएगी और अपलोड वाले सेक्शन पर आ जाएगा। नेट थोड़ा सा स्लो है इसलिए यहाँ पर टाइम लग जाएगा। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि हमारी वीडियोस अभी अपलोडिंग में है, प्रोसेस में है। अब इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है। अपलोडिंग का यहाँ पर देखिए टाइमिंग आ चुका है, सेवेंटी परसेंट यहाँ पर डिटेलिंग कंप्लीट हो चुकी है हमारी, अब ट्वेंटी वन है। इसी तरह से यहाँ पर वीडियो हमारी अपलोड हो जाएगी। अपलोड होने के बाद कुछ प्रतिक्रिया है, मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। तो गाइज हमारी वीडियो यहाँ पर पूरी तरह से अपलोड हो चुकी है। अपलोड होने के बाद हमारे पास मोनेटाइजेशन में एक येलो डॉलर आ चुका है। यहाँ पर हमें इसको रिव्यू करना पड़ता है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आ जाएगा रिक्वेस्ट रिव्यू, और यहाँ पर मैं इसको अपलोड करते टाइम ही ये सारी चीज़ें आती हैं जब आप क्रोम से करते हो, लेकिन क्योंकि यहाँ पर कर रहे हो तो पहले येलो डॉलर आएगा, then इसके बाद आपको रिव्यू में डालना पड़ेगा और ये ग्रीन हो जाएगा। सबमिट रिक्वेस्ट पर यहाँ पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर हमारी जो ये एप्लीकेशन है इसको सबमिट हो जाएगा ये YT studio को, और उसके बाद ये ग्रीन डॉलर हो जाएगा। सिंपल सी चीज़ है। एस्टिमेट रेवेन्यू यहाँ जीरो है क्योंकि अभी तक ये पब्लिक नहीं हुई है और किसी भी तरह का यहाँ पर कुछ भी ऐड ऑन नहीं करा जो पब्लिकली हो। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये कि आप यहाँ पर कुछ गलत हो गया है तो वापस एडिट करके जैसे यूट्यूब स्टूडियो में आकर YT studio में करते हो सेम चीज़ वापस से कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन ऐड करनी है या फिर आपको अपनी ऑडियंस टारगेट करनी है, किसी भी प्लेलिस्ट में उसको ऐड करना है, या फिर आपको यहाँ पर टैग लगाने हैं, आप हर तरह का यहाँ पर टैग लगा सकते हो। और इसके बाद यहाँ पर कमेंट भी देख सकते हो, यूट्यूब स्टैंडर्ड लाइसेंस वगैरह है, आप देख सकते हो। अगर आपको लगता है कि भाई गलत वीडियो अपलोड हो गई है, कुछ नहीं करना, मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डिलीट your YouTube यहाँ पर करना, डिलीट फ्रॉम यूट्यूब सॉरी, आप अपनी वीडियो को यहाँ से डिलीट कर सकते हो। ये चीज़ इतनी हो जाएगी। आप इसको रिफ्रेश करोगे दो तीन बार तो आपकी जो स्टेबिलिटी है वो आपका ग्रीन डॉलर हो जाएगा। ये अभी फिलहाल येलो है और इसके बाद ये ग्रीन डॉलर हो जाता है ऑटोमेटिकली, कुछ भी आपको नहीं करना है। ऐसे ही आप यूट्यूब स्टूडियो से अपनी वीडियोस को अपलोड कर सकते हो। ये बहुत सिंपल सा फंडा है जो YT studio ने एक अपडेट के माध्यम से सभी लोगों को बताया है। खैर, आप लोगों ने अब तक अपनी वीडियोस को यूट्यूब स्टूडियो से करा है या नहीं अपलोड, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए लगे रहो हमारे चैनल पर, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद।